हेलो गाइस, आपका स्वागत है cooking India में। आज हम बनाएँगे मसालेदार आलू soyabean Ki Sabji. तो चलिए हम आलू soyabean Ki Sabji बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें soyabean ले लेनी है। ये हम बॉईल होने के लिए रख देंगे। और ये हमने पैकेट वाली soyabean यूज की है और इन्हें हम ढक के रख देंगे जब तक कि इनमें बॉईल नहीं आ जाता। देखिए soyabean में हमारी बॉईल आ चुका है। इन्हें हम ठंडा कर लेंगे अच्छे से और जब तक ये ठंडी होती हैं तब तक हम इसके लिए टमाटर और प्याज और हरी मिर्च धनिया कट कर लेंगे। ये हमने चार टमाटर लिए हैं, दो से तीन हरी मिर्ची, धनिया और प्याज दो। और अब हम ऑयल ले लेंगे एक चमचा। ऑयल को गरम कर लेंगे और जब तक soyabean में हम मसाले मिला लेते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है, एक चम्मच नमक ले लेंगे और एक हाफ चम्मच में इसमें लाल मिर्ची लेनी है और हाफ चम्मच हमें इसमें हल्दी पाउडर लेना है, हाफ चम्मच इसमें हमें काली मिर्ची लेनी है और दो चमचे हमें इसमें अरारोट डालना है और अरारोट डाल के हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से और एक चम्मच दही डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमने पानी का यूज नहीं किया है। अगर आपको लगता है इसमें हम पानी का यूज करेंगे तो एक चम्मच पानी आप डाल सकते हैं। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि soyabean और अरारोट और मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो जाएं और अच्छे से एक दूसरे पे चिपक जाएं। तो इन्हें अच्छे से मिक्स कर लें। अगर आपको लगे कि ये अरारोट कम है तो आप और डाल सकते हैं। तो देखिए soyabean और मसाले और अरारोट हमारे मिक्स हो चुके हैं। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो चलिए इन्हें हम अब फ्राई कर लेते हैं। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है और अब इसमें हमने soyabean को डाल देंगे और इन्हें हमें अच्छे से भून लेना है। जब तक कि soyabean हमारी ब्राउन नहीं होंगी तब तक हम इन्हें भूनना है। और इन्हें अच्छे से चलाते रहें ताकि ये नीचे ना लगे।
ये देखिए, इन्हें अच्छे से चलाते रहेंगे ताकि नीचे ना लगे। और हल्के अगर आपके नीचे से चिपक रहे हैं तो इन्हें हम अच्छे से चलाते रहेंगे ताकि साइड से ये जले ना। तो देखिए, ये हमारे फ्राई हो चुके हैं soyabean. इन्हें हम निकाल लेंगे। और इसी कढ़ाई में हमें दो चमचा ऑयल ले लेना है और इन्हें हम फ्राई करेंगे। अब हम दो चमचा ऑयल ले लेंगे। ऑयल को गर्म कर लेंगे अच्छे से। और अब इसमें हमें एक चम्मच जीरा डालना है और जीरे को अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें जो दो हमने प्याज कट किए हैं उन्हें डाल लेंगे और प्याज को भी अच्छे से भून लेंगे। प्याज को भी अच्छे से ब्राउन कर लेंगे हम। ब्राउन होने तक हमें प्याज भूननी है। देखिए, प्याज को अच्छे से भून लेंगे। प्याज हमारे भुन चुके हैं, इसमें हम मिर्ची डाल लेंगे। मिर्च को भी प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे ताकि मिर्च का भी फ्लेवर हमारी सब्ज़ी में आ जाए अच्छे से। और इसे चलाते रहेंगे ताकि मिर्च हमारी जल ना जाए। मिर्च और प्याज हमारी भुन चुकी है, अब इसमें हम टमाटर डाल लेंगे। टमाटर को हमने मिक्सी में पीस लिया था और टमाटर को हम अच्छे से भूनेंगे जब तक कि टमाटर हमारे ऑयल नहीं छोड़ देते। अब हम मसाले मिक्स कर लेते हैं। ये हमने दो चम्मच नमक ले लिया है और एक चम्मच हम लाल मिर्ची ले लेंगे, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच अमचूर पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला और थोड़ी सी काली मिर्ची पाउडर और एक चम्मच काला नमक और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और इन्हें हम अच्छे से पानी में मिक्स कर लेंगे। ये हम दो चम्मच इसमें पानी यूज़ करेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करके इसे हम रख देंगे दो से तीन मिनट के लिए। तब तक हमारे मसाले अच्छे से फूल जाएँगे। टमाटर चेक कर लेते हैं। देखिए, टमाटर ने हमारा ऑयल छोड़ दिया है। ये अच्छे से चला लेंगे और अब हम इसमें मसाले डाल लेंगे।
और मसालों को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों को हम जब तक भूनेंगे जब तक कि ऑयल नहीं छोड़ देते। और अब हमने जो आलू कट किए हैं, आलू को भी डाल लेंगे। आलू हमने ये गोल कट किए हैं, आप चाहें तो लंबे भी कट कर सकते हैं। आलू को भी हम थोड़ा सा भून लेंगे मसाले के साथ, ताकि आलू में सब्ज़ी में हमारे अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। अब इसमें हमें एक कप पानी डाल देना है और एक कप पानी हम इसमें और डालेंगे। देखिए, और पानी को हम बॉईल कर लेंगे सब्ज़ी को जब तक बॉईल आता है। और बॉईल होने के बाद हम इसमें soyabean डालेंगे। तो चलिए इसमें हम अब soyabean डाल देंगे। soyabean को भी हम इसमें डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इन्हें हम अच्छे से बॉईल आने देंगे। तो देखिए सब्ज़ी हमारी रेडी हो चुकी है। ये देखिए बॉईल भी आ चुका है सब्ज़ी में। इसमें हम अब धनिया डाल लेंगे, जो हमने धनिया कट करके रखा हुआ है। और सब्ज़ी हमारी रेडी हो चुकी है। गैस हम ऑफ़ कर देंगे। अब इसे हम सर्व कर लेंगे और इसे हम एक बॉल में निकाल लेंगे। ये देखिए सब्ज़ी हमारी कितनी अच्छे से बनके रेडी हुई है। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें एक बार। और आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। आगे मिलते हैं नई वीडियो।